हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नई story लेकर के आया हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। एक प्रोफेसर अपने क्लास को ट्रेनिंग दे रहे थे, आई मीन सिखा रहे थे, पढ़ा रहे थे। बाकी क्लास के सभी बच्चे बहुत अच्छे से रिस्पॉन्ड कर रहे थे, उनके सभी सवालों का जवाब दे रहे थे। लेकिन एक बच्चा जो था उसमें से वो काफ़ी गुमसुम बैठा हुआ था, वो किसी भी सवाल का जवाब नहीं दे रहा था और लग रहा था कि काफ़ी उदास है। प्रोफेसर ने उसको नोटिस तो किया लेकिन कुछ कहा नहीं। तीन चार दिन तक जब प्रोफेसर ने ये नोटिस किया कि हाँ बच्चा सेम तरीके से बिहेव कर रहा है, तो एक दिन टीचर ने बच्चे को अपने कैबिन में बुलाया और पूछा कि क्या प्रॉब्लम है आपकी, आप ऐसा बिहेव क्यों कर रहे हैं, या तो आपको कुछ क्लास में समझ नहीं आ रहा है या क्या प्रॉब्लम है, आप मेरे साथ यहाँ शेयर कर सकते हैं। बच्चे ने कहा, पहले तो हिचकिचाया वो बच्चा, पहले तो बोलना नहीं चाह रहा था, लेकिन फिर टीचर ने एक बार और पूछा, फिर बच्चे ने बताया, सर अतीत में कुछ घटनाएं हुई हैं जिसको मैं भूल नहीं पा रहा हूँ, समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ, मैं उसी वजह से स्ट्रेस में रहता हूँ, डिप्रेस रहता हूँ। टीचर काफ़ी समझदार थे, उन्होंने तो उस वक्त उस, उसको कुछ नहीं कहा, लेकिन शाम में अपने घर बुलाया। वो बच्चा शाम को टीचर के घर पहुँचा। टीचर ने कहा उसको कि आप बैठिए, मैं आपके लिए सिकंजी बना के लेके आता हूँ। अब टीचर किचन में गए, उन्होंने उसके लिए सिकंजी बनाई। उन्होंने जानबूझ के सिकंजी में नमक थोड़ी ज़्यादा डाल दी। अब वो सिकंजी बच्चे के लिए लेकर के आए, बच्चे को दिया, बच्चे ने पिया, उसने अजीब सा थोड़ा सा मुंह बनाया। ऑब्वियसली जब कोई नमकीन चीज़ पीता है ज़्यादा तो थोड़ा सा <laughs> फेशियल एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं, राइट। तो बच्चे ने, बच्चे का एक्सप्रेशन देख के टीचर ने पूछा क्या वो अच्छी नहीं बनी क्या? तो बच्चे ने कहा सर अच्छी तो है लेकिन नमक ज़्यादा है। तो टीचर ने कहा अच्छा दो मुझे, मैं इसको फेंक देता हूँ, आपके लिए दोबारा बना करके लेके आता हूँ। बच्चे कहा नहीं सर इतना भी ख़राब नहीं है, आप इसमें थोड़ी सी चीनी और डाल देंगे तो ये ठीक हो जाएगा। तो टीचर ने कहा बिल्कुल सही कहा तुमने, अगर सिकंजी में नमक ज़्यादा हो गई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि इसकी वैल्यू ख़त्म हो गई, हम इसमें चीनी डाल के इसको ठीक कर सकते हैं। उसी तरह आपके जो पास्ट में चीज़ें हुई हैं और वो अगर ख़राब है एक्सपीरियंसेस, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके आने वाला फ्यूचर है या आपकी ज़िंदगी सब कुछ ख़राब हो चुका है, राइट। उसमें आप थोड़ी सी चेंजेस करके, थोड़ी सी अच्छी यादें कर, मिला करके, थोड़े से अच्छे एक्सपीरियंसेस मिला करके उसको अच्छा बना सकते हो। उसके बाद से बच्चे को बहुत चीज़ें समझ में आ गई और उसके बाद से वो इंटरेस्ट लेने लग गया, क्लास में जीने लग गया, ज़िंदगी जीने लग गया। तो आप इस चीज़ से ये नोटिस कर सकते हैं कि बहुत बार होता है कि हम अपने पास्ट की वजह से अपने प्रेजेंट को ख़राब कर लेते हैं, अपने प्रेजेंट पे ध्यान नहीं देते और इस वजह से हमारा फ्यूचर भी ख़राब हो जाता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम जो बीती हुई घटनाएं हैं या बीती हुई चीज़ें हैं उसको इग्नोर कर दें, उसको फो-, उसके ऊपर फोकस ना करें। अगर हम उसी को फोकस करते रहेंगे तो हम प्रेजेंट पे कैसे फोकस कर पाएंगे, और अगर हम प्रेजेंट पे फोकस नहीं कर पाएंगे तो फिर हम अपने फ्यूचर को कैसे बना पाएंगे, अच्छा कर पाएंगे, राइट। तो अगर ये story आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर करके सब तक पहुंचाइए ताकि सब मोटिवेट हो पाए। अभी के लिए bye bye, stay happy, stay safe, stay motivated, bye bye.